Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
जय हिंद दोस्तों, सभी ट्रेनी को मैं नमस्कार करता हूं। ट्रेनी अगर आप लोग इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स किसी भी ट्रेड से हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताना। हम इलेक्ट्रीशियन और इलेक्ट्रॉनिक्स की अभी हम वीडियो प्रोवाइड करवा रहे हैं ITI की। और फर्स्ट ईयर वाले अगर आप हो तो यूट्यूब पर देख सकते हो या हमारे प्लेलिस्ट में जाके इलेक्ट्रीशियन और इलेक्ट्रॉनिक्स की हमने पहले ही करवा दी है। इलेक्ट्रॉनिक्स वाले सर्च करें यूट्यूब पर Electronics mechanic मैराथन तो आपको वीडियो मिल जाएगी। और इलेक्ट्रीशियन वाले प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रिक सेकंड ईयर वाले भी प्लेलिस्ट जाके आप प्लेलिस्ट चेक कर लिया करो, ठीक है। तो ये पार्ट हमारा थ्री है और क्वेश्चन हमने पचास करवा दिए थे। अब हम बात करेंगे इक्यावन से। तो क्वेश्चन नंबर हमारा है, कन्फॉर्मल कोटिंग की कौन सी विधि का उपयोग पीसीबी पर लेपित एपॉक्सी के लिए किया जाता है। तो दोस्तों विलायक, या हम कह सकते हैं कि छीलना, या हम कह सकते हैं माइक्रोब्लास्टिंग, या हम कह सकते हैं यांत्रिक निष्कासन। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इक्यावन का? इक्यावन का अगर आप लोगों ने कौन सा लगा दिया है, इन चारों ऑप्शन में से अगर आप लोगों ने इक्यावन का कौन सा लगाया, इक्यावन का सी ऑप्शन, यानी कि माइक्रो, थोड़ा सा मैं जूम कर दूं तो ये हो जाएगा माइक्रो, ये सी वाला माइक्रो ब्लास्टिंग, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखेंगे। आगे क्वेश्चन हमारा है, नमी अवशोषण के साथ कौन सा कन्फॉर्मल लेप लगाना और हटाना आसान है? Epoxy resin, acrylic resin, silicone roll या पॉली पैरासिलिलेन। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? इन राइट ऑप्शन जो हो जाएगा then चारों ऑप्शन में से बावन का, बावन का हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा ट्रेनिंग, वो हो जाएगा एक्रोलिक, यानी कि ये वाला B option, acrylic resin, B option इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट ये करूंगा, इसमें से हंड्रेड परसेंट मैं आप लोगों से बोल रहा हूं, अगर आप सेकंड ईयर में हो इलेक्ट्रॉनिक्स से, हंड्रेड परसेंट इस पूरी सीरीज़ से आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ये मैं आप लोगों से प्रॉमिस करता हूं, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग इन क्वेश्चनों को अच्छे से रट लेना और वीडियो को अपने दोस्तों, चाहे तुम्हारा कोई भी दोस्त हो, ये मत सोचना कि मेरे लिए भी है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। व्हाट्सअप telegram link जो है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर लेना। पीवीसी पर कौन सा सुरक्षात्मक रासायनिक लेप लगाया जाता है? लह, पीवीसी केटिंग, तामचीनी वर्नि वर्निश या हम कह सकते हैं पॉलीमर फिल्म केटिंग। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तिरपन का जो दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा, अगर आप लोगों ने तिरपन का डी ऑप्शन लगाया है, कौन सा? ये वाला पॉलीमर फिल्म कोटिंग, तो डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन हो जाएगा। आई क्वेश्चन हमारा, रिफ्लो सोल्डरिंग पर अंतिम जोन कौन सा है? पहले से गर्म जोन, रिफ्लो जोन, शीतलक जोन, थर्मल शोक जोन। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा चौवन का? अगर आप लोगों ने चौवन का कौन सा लगा दिया है, चौवन का अगर आप लोगों ने सी ऑप्शन लगाया, यानी कि कह सकते हैं शीतलक जोन, तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है।
आगे क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन पचपन है, रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया में दूसरा सड़क दूसरा जो है चरण कौन सा है, मतलब दूसरा चरण पूछा गया। तो पचपन का हमारा राइट ऑप्शन देखते हैं। तो पचपन का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा रिफ्लो जोन, शीतलक जोन, पहले से गर्म जोन, थर्मल सोक जोन। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? राइट ऑप्शन जो हो जाएगा पचपन का, पचपन का अगर आप लोगों ने डी ऑप्शन लगाया है कौन सा, ये वाला थर्मल सोक जोन, तो ये वाला क्या हो जाएगा हमारा दोस्तों, दोस्तों ये वाला जो हमारा हो जाएगा फोर्थ, यानी कि डी वाला सी ऑप्शन, सॉरी डी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्वेश्चन हमारा है रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया में कौन सा चरण सबसे लंबा होता है, लॉन्ग पूछा गया कौन सा होता है, तो यानी रिफ्लो, रिफ्लो जोन, या हम कह सकते हैं शीतलक जोन, या हम कह सकते हैं शीतलक जोन, या हम कह सकते हैं पहले से गर्म जोन, या हम कह सकते हैं थर्मल सोक जोन। तो दोस्तों चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा छप्पन का, अगर आप लोगों ने कौन सा लगा दिया है सी ऑप्शन, कौन सा, पहले से गर्म जोन, तो राइट ऑप्शन यही हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा साथियों। ठीक है, आगे क्वेश्चन बात करेंगे। आगे क्वेश्चन हमारा है रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया के प्री हीट जोन में तापमान रैंप अप दर क्या है। तो ये देख सकते हैं वन डिग्री सेल्सियस टू, तो यानी three degree three degree Celsius upon second, या चार डिग्री से पाँच डिग्री सेल्सियस, या हम कह सकते हैं छः डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस, या हम कह सकते हैं कि ग्यारह डिग्री से बीस डिग्री सेल्सियस। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? अगर आप लोगों ने सत्तावन का दोस्तों कौन सा लगा दिया, सत्तावन का अगर आप लोगों ने एक डिग्री से तीन डिग्री अपॉन सेकेंड, यानी कि ये वाला हमारा जो हो जाएगा फर्स्ट वाला हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन देखेंगे। आगे क्वेश्चन हमारा है तो क्वेश्चन नंबर हम अट्ठावन से देखेंगे। ये देखिए क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर। मुद्रित सर्किट बोर्ड में सतह माउंट घटकों को संलग्न करने की सामान्य विधि क्या है? Web soldering, manual soldering, soldering station, या हम कह सकते हैं कि रिफ्लो सोल्डरिंग। तो दोस्तों अट्ठावन का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन, यानी कि हम कह सकते हैं रिफ्लो सोल्डरिंग। डी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन देखेंगे। आगे क्वेश्चन है साथियों, क्वेश्चन हमारा पीवीसी पर सोल्डर जो हमारा होता है मास्क प्रदान करने का उद्देश्य क्या है? आसान सोल्डरिंग, या हम कह सकते हैं कॉन्फॉर्मल कोटिंग निकालने के लिए, या हम कह सकते हैं कॉन्फॉर्मल कोटिंग प्रदान करने के लिए, या हम कह सकते हैं दोस्तों सोल्डर ब्रिज को रोकने के लिए। तो अट्ठा वो उनसठ का हमारा राइट ऑप्शन का हो जाएगा। उनसठ का अगर आप लोगों ने कौन सा, अगर आप लोगों ने उनसठ का ये लगा दिया, कौन सा, डी ऑप्शन, सोल्डर ब्रिज को रोकने के लिए, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, एकदम सही ऑप्शन यही हमारा हो जाएगा। दोस्तों मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट यही करूंगा, प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। चैनल पर नए हैं, बार बार मैं बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और चैनल को सपोर्ट करें। ठीक है, आगे क्वेश्चन हमारा है, घटकों के प्रतिस्थापन के लिए पीवीसी पर सोल्डर मास्क कैसे हटाया जाता है? माइक्रोब्लास्टिंग, या हम कह सकते हैं पीसना और खुरचना, या हम कह सकते हैं अनुरूप कोटिंग को छीलकर, या हम कह सकते हैं फोटो लिथोग्राफी। तो अगर साठ का दोस्तों कौन सा, साठ का अगर आप लोगों ने कौन सा लगा दिया, इन चारों ऑप्शन में से जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा साठ का, वो हो जाएगा यानी कि डी ऑप्शन। फोटो थोड़ा यहाँ पे मैं ऊपर कर दे रहा हूँ, ये देखिए ये हो जाएगा यानी कि D option, photolithography. D option क्या हो जाएगा साथियों, इसका राइट ऑप्शन डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बासठ। तो ये आ चुका है क्वेश्चन, टाँका लगाने की प्रक्रिया का उपयोग उपयोग करके टाँका लगाने वाले जोड़ की फाइन ग्रेन संरचना कैसे प्राप्त की जाती है? तो कैसे की जाती है? तेज़ी से ठंडा करने की दर, मंद शीतलन दर, यह हम कह सकते हैं ओवन का तापमान बदल जाता है, यह हम कह सकते हैं उच्च ताप शोक सामान्य। तो दोस्तों बासठ का अगर आप लोगों ने क्या लगा दिया है, बासठ का अगर आप लोगों ने ए ऑप्शन लगा दिया, कौन सा? ए ऑप्शन, यानी कि तेज़ी से ठंडा करने की दर। तो फर्स्ट वाला क्या हो जाएगा हमारा दोस्तों, राइट ऑप्शन फर्स्ट वाला ही हो जाएगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तिरसठ। तो क्वेश्चन नंबर तिरसठ बासठ का कौन सा था, एक मिनट, हाँ ए ऑप्शन। अब तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, प्रवाह टाँका फ्लो सोल्डरिंग लगाने की प्रक्रिया में शीतलन क्षेत्र की विशिष्ट तापमान सीमा क्या है? पाँच डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस, या हम कह सकते हैं ग्यारह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस, या हम कह सकते हैं दोस्तों ग्यारह से पच्चीस डिग्री सेल्सियस, या हम कह सकते हैं तीस से सौ डिग्री सेल्सियस। तो दोस्तों तिरसठ का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा तिरसठ का, वो हो जाएगा कौन सा, यानी कि ये वाला तीस डिग्री से सौ डिग्री सेल्सियस। ठीक है दोस्तों, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, राइट ऑप्शन डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्वेश्चन हमारा है, सर्किट बोर्ड की असेंबली के लिए किस निर्माण तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो चौंसठ है, चौंसठ का हमारा राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? हम कह सकते हैं माइक्रोचिप फैब्रिकेशन, या हम कह सकते हैं दोस्तों सिंगल लेयर फैब्रिकेशन, या हम कह सकते हैं दोस्तों डबल साइडेड फैब्रिकेशन, या हम कह सकते हैं दोस्तों प्लेटेड थ्रू होल फैब्रिकेशन। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा चौंसठ का अगर आप लोगों ने कौन सा लगा दिया, A option microchip fabrication, first option यही हमारा क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन हमारा है, बहुपरत पीवीसी पर घटकों को माउंट करने के लिए उपयोग की जाने वाली तकनीकी का नाम क्या है? देखते हैं ऑप्शन। तो पैंसठ का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, पहले मैं आपको ये दिखा दें, ये आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पर है ऑप्शन हमारे माइक्रोचिप फैब्रिकेशन, छीलने की तकनीकी, ज्वाइनिंग, या हम कह सकते हैं ज्वाइनिंग तकनीकी, या हम कह सकते हैं प्लेटेड थ्रू होल। तो पैंसठ का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा पैंसठ का, अगर आप लोगों ने पैंसठ का कौन सा लगा दिया है, प्लेट प्लेटेड थ्रू होल, तो यही क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा राइट ऑप्शन एकदम डी ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट ये करूंगा, आप लोग क्या वीडियो देख के चले जाते हो पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। क्या है दोस्तों, आने वाले समय में हम आपको वीडियो के माध्यम से पल पल की जो भी अपडेट होगी हम वीडियो के माध्यम से आपको देते रहेंगे। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें प्लीज़ प्लीज़।
तो क्वेश्चन हमारा है पीवीसी पर कन्फर्मल लेप कोटिंग के रूप में पैराजॉइन को लगाने के लिए किस प्रकार की कोटिंग प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है? डूबना, ब्रश करना, छिड़काव, रासायनिक वाष्प जमा। तो छियासठ का हमारा राइट ऑप्शन कौन सा? छियासठ का अगर दोस्तों आप लोगों ने कौन सा लगा दिया है? डी ऑप्शन, रासायनिक वाष्प जमाव। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारा राइट ऑप्शन, यही हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन हमारा है, सोल्डर पेस्ट पर क्या प्रभाव पड़ता है जब रैप दर पर रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया में अधिकतम ढलान से अधिक हो जाती है? खराब खी खराब गीलापन, या हम कह सकते हैं दोस्तों कौन सा, आग और गैसें, या हम कह सकते हैं ब्लो होल इफेक्ट, या हम कह सकते हैं स्पटरिंग प्रभाव। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? राइट ऑप्शन जो हो जाएगा दोस्तों सड़सठ का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, अगर आप लोगों ने क्या लगा दिया है ये वाला, यानी कि डी ऑप्शन, स्पटिंग वो स्पटरिंग प्रभाव, ठीक है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन हो जाएगा। देखते हैं आगे क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन हमारा है अड़सठ नंबर क्वेश्चन, रैंप दर पर रैंप रैंप अप दर रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया के हीट जोन में अधिकतम ढलान से अधिकतम होने के बाद घटकों पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों जला हुआ तड़क, कोई परिवर्तन नहीं होता है, या फिर डीसोल्डरिंग। तो क्या हो जाता है अड़सठ का अगर आप लोगों ने क्या लगा दिया है तड़क, यानी कि तड़क, ये वाला बी ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप ये वीडियो अगर आप एक या दो बार देख लेते हो तो आपके सौ में से, मैं आपसे बोल रहा हूँ सौ में से अस्सी नंबर तो आपके आ ही जाएंगे, ठीक है। क्योंकि मैं एकदम ऑथेंटिक चीज़ बता रहा हूँ आपको कि निमी के क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फर्स्ट ईयर में वही आए थे जिन्होंने एग्ज़ाम दी है। आप ये बात खुद समझते होंगे फर्स्ट ईयर की जब आपने एग्ज़ाम दी होगी, ठीक है। फिर हमारा है रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया का अधिकतम स्वीकार्य तापमान किस क्षेत्र पर या किस क्षेत्र में पहुंचता है? तो दोस्तों उनहत्तर का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, यानी कि हम कहते हैं रिफ्लो, शीतलक, प्रीहीट, या हम कहते हैं थर्मल शॉक। तो राइट ऑप्शन यही हो जाएगा, कौन सा, रिफ्लो, यानी कि ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा सिक्सटी नाइन का ए ऑप्शन। आगे देखेंगे क्वेश्चन हमारा है पीवीसी पर बहुलक पॉलीमर कोटिंग चालू करने के उद्देश्य क्या है? सर्किट कनेक्टिंग में सुधार, जंग को रोकने के लिए, तापमान को रोकने के लिए, या हम कह सकते हैं प्रतिरोध को रोकने के लिए। तो दोस्तों सत्तर का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा तापमान को रोकने के लिए। तो इसके हिसाब से हमारा क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन। सत्तर का कौन सा हो जाएगा, सत्तर का सॉरी सॉरी वो हो जाएगा जंग को रोकने के लिए। इस क्वेश्चन के लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। तो बी ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि जंग को रोकने के लिए। सत्तर का हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन, जंग को रोकने के लिए, ठीक है, सी नहीं होगा। क्वेश्चन हमारा है रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया के लिए शीतलन दर क्या है, मतलब वो कितने डिग्री पर है, रहता है शीतलन दर, ये हमको बताना है। तो इकहत्तर का हमारा राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, तीन डिग्री अपॉन सेकेंड, चार डिग्री या फिर पाँच डिग्री या फिर दस डिग्री। तो इकहत्तर का हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा यानी कि वो हो जाएगा चार डिग्री सेल्सियस अपॉन सेकेंड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखते हैं, रिफ्लो। तो ये रहा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन कह रहा है कि सो, रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया में लिक्विड्स से अधिक समय तक गीले होने वाले अत्यधिक इंटरमेटिक विकास पर क्या प्रभाव पड़ता है? गीला, खराब गीलापन, फ्लक्स ऑक्सीकरण, जोड़ भंगुरता या फिर सोल्डर छितराना। तो दोस्तों बहत्तर का जो हमारा राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बहत्तर का इन चारों ऑप्शन में से वो हो जाएगा, यानी कि जोड़ जो होता है वो भंगुरता हो जाता है, यानी कि कौन सा, सी ऑप्शन, सी वाला हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, प्लीज़ वीडियो को क्या करें, पूरा देखें ध्यान से। ठीक है, क्या कारण है फ्लक्स सफाई की कार्रवाई में कमी से रिफ्लो सोल्डरिंग प्रक्रिया में खराब गीलापन, दोषपूर्ण जोल्डर ज्वाइंट होता है? तो दोस्तों ये देख सकते हैं चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। उत्तर रैप अप दर, या हम कह सकते हैं लंबे समय तक जोन प्रीहीट जोन समय, या हम कह सकते हैं अधिक थर्मल शोक अनावरण, या हम कह सकते हैं अपर्याप्त समय अपॉन तापमान। तो दोस्तों तिहत्तर का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा अपर्याप्त समय अपॉन तापमान। तो इसी के हिसाब से डी ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, सही ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है पीटीएच सर्किट बोर्डों में क्षतिग्रस्त वीआईएस की मरम्मत कैसे की जाती है? किस प्रकार से करते हैं? पीवीसी बदलें, या फिर हम कह सकते हैं जंपरों को बदलें, या हम कह सकते हैं दोस्तों सुराख का उपयोग करें, या हम कह सकते हैं दोस्तों कनेक्टर का प्रयोग करें। तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा चौहत्तर का, हम दोस्तों कैसे करेंगे, सुराख का उपयोग करके। कैसे? सुराख का उपयोग करके। ठीक है दोस्तों, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देखेंगे पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दोस्तों, एक पुनः उपयोग करने योग्य एच आर सी फ्यूज का फ्यूज फैक्टर क्या है? फ्यूज फैक्टर बताना है। तो पचहत्तर का हमारा राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो पचहत्तर का राइट ऑप्शन होगा एक, एक अनुपात वन, एक अनुपात टू, एक अनुपात, वो सॉरी अनुपात नहीं, क्षमा चाहता हूँ, दशमलव है। ठीक है, एक, एक अनुपात वन, एक अनुपात टू, एक अनुपात, अनुपात नहीं है, बार बार अनुपात निकल रहा है तो मैं क्षमा चाहता हूँ। एक, एक दशमलव एक, एक दशमलव दो, एक दशमलव फाइव, दशमलव है, बार बार अनुपात निकल रहा है। अनुपात क्यों निकल रहा है? क्योंकि मैंने आज अनुपात का चैप्टर पढ़ा था इसलिए। ठीक है, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। तो इसका पचहत्तर का हमारा राइट ऑप्शन हो जाए, थोड़ा सा आप माइंड डाइवर्ट ना करें अपना। तो पचहत्तर का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा यानी कि एक दशमलव एक, बी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन हमारा है, घरेलू वायरिंग के लिए इस्तेमाल होने वाले कर्टिस फ्यूज़ की करंट रेटिंग क्या है? मतलब उसकी हम क्या बतानी है, उसकी जो फ्यूज़ की करंट रेटिंग होती है वो बतानी है। अगर आप लोगों अच्छे से पढ़ा होगा तो बारह सौ पचास, तेरह सौ पचास एम्पियर, चौदह सौ पचास एम्पियर, पंद्रह सौ पचास एम्पियर। तो राइट ऑप्शन छिहत्तर का कौन सा हो जाएगा? छिहत्तर का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बारह सौ पचास एम्पियर, यानी कि फर्स्ट वाला ही क्या हो जाएगा हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन, क्वेश्चन हमारा है घरेलू वायरिंग के लिए उपयोग किए जाने वाले पुनः उपयोग योग्य फ्यूज़ की करंट रेटिंग क्या है? बीस एम्पियर, वो सॉरी दो सौ एम्पियर, तीन सौ एम्पियर, चार सौ एम्पियर, पाँच सौ एम्पियर। तो कितना हो जाएगा राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सतहत्तर का वो हो जाएगा हमारा यानी कि दो सौ एम्पियर। फर्स्ट वाला ही क्या हो जाएगा हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर ये है एमसीबी, जो आपने देखी होगी जो हमारे घरों में एमसीबी लगी रहती है, जब हमारे घर में कोई शॉर्ट सर्किट हो जाता है तब ये क्या होती है, ट्रिप कर जाती है, यानी कि लाइट जो हमारे घर की कट जाती है। ये क्या करती है दोस्तों, हमारे जो घर में कह सकते हैं टीवी फ्रिज वगैरह होते हैं उनको क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है। तो अगर आप लोग घर पे नहीं हैं तो आप लोग इसका ज़रूर प्रयोग करें और काफ़ी इसका बेनिफिट रहता है। एमसीबी में एक्स के रूप में चिन्हित, ये यहाँ पर देख सकते हैं, ये ITI में आपको एमसीबी खोल के बताई जाती है, ये पार्ट ये है, कौन सा पार्ट कौन सा है। तो ये देखिए एक्स वाला भाग बताना है, ये कौन सा है। तो अठहत्तर का हमारा राइट ऑप्शन कौन सा आ जाएगा, अठहत्तर का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं लेच या प्लंजर, या और देखते हैं ऑप्शन, या फिर हम कहते हैं सोले वो सोलेनोइड, या हम कह सकते हैं कॉन्टैक्ट। तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अठहत्तर का, अठहत्तर का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सोलेनोइड बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, सोलेनोइड। और दोस्तों ये डीएमआरसी क्वेश्चन जो है ये प्रीवियस क्वेश्चन है, डीएमआरसी में ये क्वेश्चन पूछा गया था एमसी से, एमसीबी से रिलेटेड। आगे क्वेश्चन है विद्युत परिपथ में प्रयुक्त रिले का क्या नाम है। जो हमारी विद्युत परिपथ होती है उसमें रिले का क्या नाम है ये हमको बताना है। तो लेचिंग रिले, फरीड रिले, या हम सकते हैं ड्राई रीड रिले, या हम कह सकते हैं वोल्टेज सेंसिंग रिले। तो दोस्तों 79 का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा ड्राई रीड रिले। तो ये क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है क्वेश्चन। और दोस्तों आज की जो वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें ध्यान से। पुनः उपयोग करने योग्य फ्यूज़ के लिए उपयोग किए जाने वाले टिनटेड कॉपर वायर 40 एस डब्ल्यू जी की करंट रेटिंग क्या है। जो हमारे एस जो 40 एस डब्ल्यू जी क्या है, तो ये दोस्तों करंट रेटिंग क्या है ये हमको उसकी बतानी है कितनी हो सकती है। तो 80 का हमारा राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, एक ampere, one point five ampere, two point five ampere, four point zero ampere. तो 80 का हमारा राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, 80 का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा एक मिनट 1.5 एम्पियर। ठीक है, बी ऑप्शन इसका 80 का, बी ऑप्शन 80 का हो जाएगा हमारा। आई क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इक्यासी। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, एक्स चिन्हित हमको बताना है, जो कार्टिज फ्यूज भाग का भाग है जो ऊपर वाला एक्स वाला, ये हमको बताना है। तो दोस्तों इक्यासी का हमारा राइट ऑप्शन कौन सा है, या तो हम इसे हीट कंटेक्ट बोलते हैं, या हम इसे फ्यूज़ वायर बोलते हैं, या फिर हम दोस्तों इसे सैंड फिलिंग बोलते हैं, या फिर हम कह सकते हैं ब्रेक इंडिकेटर बोलते हैं। तो क्या बोलते हैं इसको, तो इक्यासी हमारा क्वेश्चन नंबर है, एक मिनट, हाँ इक्यासी नंबर क्वेश्चन है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वो यानी कि वो हो जाएगा ब्रेक इंडिकेटर, यानी कि क्या हो जाएगा, यही हमारा डी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है विद्युत सर्किट में प्रयुक्त संक्षिप्त नाम ई एल सी बी। जो हमारा ई एल सी बी है इसका हमको क्या बताना, फुल फॉर्म बताना। और दोस्तों ये एक ना एक ये दो क्वेश्चन फुल फॉर्म से जरूर आते हैं, चाहे आपका फर्स्ट ईयर हो चाहे वो दोस्तों सेकेंड ईयर हो, ठीक है। तो 82 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, 82 का जो दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकेट, यानी कि यानी कि डी ऑप्शन, ठीक है, पृथ्वी रिसाव सर्किट तोड़ने वाले। आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन है रिले का प्रकार क्या है। तो ये देख सकते हैं आप अच्छे से स्क्रीन पर। अब इसके हम प्रकार देखते हैं, चार ऑप्शन ये हमको बताना है, तो ये आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं। Thermal relay, dry read relay, impulse relay या फिर लैच रिले। तो तिरासी का दोस्तों जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा तिरासी का, अगर आप लोगों ने तिरासी का कौन सा लगा दिया है, सी ऑप्शन, कौन सा, सी ऑप्शन, ये हमारा सही हो जाएगा, इम्पल्स रिले। आगे क्वेश्चन है मोटर की सुरक्षा के लिए किस श्रृंखला या सीरीज एमसीबी का उपयोग किया जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो चौरासी का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, हम दोस्तों करेंगे किसका, चौरासी का, यानी कि जी जी सीरीज एमसीबी का प्रयोग करेंगे। कौन सी, जी सीरीज एमसीबी का प्रयोग करेंगे, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन हमारा है एक डीसी श्रृंखला सीरीज एमसीबी की ब्रेकिंग कैपेसिटर क्या है, छः किलो एम्पियर, आठ, दस, बारह। तो कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट वाला ही हमारा क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट वाला। आइए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है डीसी श्रृंखला अपॉन सीरीज एमसीबी के लिए अधिकतम वोल्टेज रेटिंग क्या है। तो छियासी का दोस्तों जो राइट ऑप्शन हो जाएगा, छियासी का वो हो जाएगा दो सौ बीस V D S. B option छियासी का क्या हो जाएगा, छियासी का बी ऑप्शन, हाँ राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन है चार पोल एमसीबी के लिए अधिकतम करंट रेटिंग क्या है। तो चार पोल एमसीबी करंट की रेटिंग क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी दोस्तों हमारी कौन सी, तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वही इसका भी क्या हो जाएगा साठ एम्पियर, बी ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोल रहा है कि एक सर्किट में ओवर करंट सुरक्षा के लिए चुने गए पुनः प्रायोज्य फ्यूज़ का फ्यूजिंग फैक्टर है एक पॉइंट वन, एक पॉइंट टू, एक पॉइंट थ्री, एक पॉइंट फोर। तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अट्ठासी का वो हो जाएगा एक पॉइंट फोर, यानी कि दोस्तों ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन कह रहा है कि सर्किट ब्रेकर द्वारा बाधित करंट का नाम क्या है। तो rated current, Residual current, earth leakage current, या हम कह सकते हैं प्रोस्पेक्टिव फॉल्ट करंट। तो 89 का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा उसको हम बोलते हैं दोस्तों प्रैक्सिवेक्ट वो प्रैक्सिपेक्टिव फॉल्ट करंट। तो इसके हिसाब से क्या आ जाएगा दोस्तों, डी ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन है संपर्क संयोजन तोड़ने वाले या स्थानांतरित करने के लिए किस रिले में संपर्क व्यवस्था है? Dry reed relay, launching relay, mercury weighted contact relay, या हम कह सकते हैं दोस्तों क्लैम्पर टाइप आर्मेचर रिले। तो नब्बे का हमारा क्या हो जाएगा, नब्बे का दोस्तों जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा क्लैम्पर टाइप आर्मेचर रिले। ठीक है, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन है जब कॉइल में करंट ऊपरी सीमा पर पहुंचता है तो कौन सा रिले कार्य करता है? Launching relay, under current relay, या हम कह सकते हैं दोस्तों करंट सेंसिंग रिले, या हम कह सकते हैं वोल्टेज सेंसिंग रिले। तो 91 का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा उसको हम बोलेंगे करंट सेंसिंग रिले। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है बिजली के झटके से बचने के लिए विद्युत प्रतिष्ठानों में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? एमसीबी, एमसीसीबी, या हम कह सकते हैं ईएलसीबी, या हम कह सकते हैं इंसुलेटर। तो हम किसका प्रयोग करेंगे दोस्तों? तो 92 का राइट ऑप्शन हो जाएगा, हम दोस्तों ईएलसीबी का प्रयोग करेंगे, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन हमारा है स्टेज वो वोल्टेज स्टेबलाइजर में किस प्रकार के रिले का उपयोग किया जाता है? देखते हैं चार ऑप्शन, तो चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं, ये आ चुके हैं आपकी स्क्रीन पर चार ऑप्शन। लेट लेट चिंग रिले, वर्तमान रिले के तहत वर्तमान संवेदन रिले या वोल्टेज संवेदन रिले। तो दोस्तों तो इसका 93 का हमारा राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? 93 का अगर आप लोगों ने डी ऑप्शन लगा दिया वोल्टेज संवेदन रिले, ठीक है, तो इसके हिसाब से हमारा डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे क्वेश्चन है डिवाइस का नाम क्या है, ये आप देख सकते हैं। अगर आप लोगों ने ITI में प्रैक्टिकल जब होता है ना तो उसमें आपको ज़रूर बताया गया होगा इसको क्या बोलते हैं, बताया गया होगा आपको स्टार्टर बोलते हैं या रिले बोलते हैं या कंडक्टर बोलते हैं या हम स्विच बोलते हैं। तो दोस्तों 94 का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कॉन्टैक्टर, यानी कि सी ऑप्शन हमारा राइट ऑप्शन सी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, सभी ट्रेनिंग से मैं एक ही बात बार बार बोलूँगा, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें ध्यान से, और हो सके तो अपने दोस्तों में और आपके चाहने वाले जो भी हो उनको इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। ठीक है, आगे क्वेश्चन है हमारा, यदि कोई ELCB 30 मिली एम्पीयर के रेटेड ट्रम्पिंग करंट का है तो अधिकतम अर्थ फॉल्ट पास प्रतिबाधा क्या होगी? 900 ओम, 1200 ओम, 1666 ओम या 2666 ओम। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? पंचानवे का दोस्तों अगर आप लोगों ने सोलह सौ छियासठ, कौन सा? सी ऑप्शन। ये क्या हो जाएगा आपका एकदम सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखेंगे। आगे क्वेश्चन जो है हमारा, एक रेवेल्यू वो एक रिवायरेबल फ्यूज़ के लिए फ्यूजिंग करंट क्या है? 1.2, 1.5, 2.2 या हम कह सकते हैं 1.4 से लेके 1.7। तो छियानवे का दोस्तों क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा 1.4 से लेके 1.7। यही हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, सही ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे हमारा क्वेश्चन है कौन सा पैरामीटर लोड को नुकसान पहुंचाए बिना फॉल्ट के तहत फ्यूज तत्व को खोलता है? करंट रेटिंग खोलती है या वोल्टेज रेटिंग खोलती है या पावर रेटिंग खोलती है या रप्चरिंग कैपेसिटी खोलती है। तो कौन खोलती है? संतानवे का दोस्तों जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा यानी कि रप्चरिंग कैपेसिटी, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन हमारा है टाइम डिले उद्देश्य के लिए किस रिले का उपयोग किया जाता है? रीड रिले, आवेग रिले, थर्मल रिले या विद्युत चुंबकीय रिले। तो किसका प्रयोग करेंगे? अंठानवे का जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा थर्मल रिले का प्रयोग करते हैं, यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कौन सा रिले बहुत कम शक्ति के साथ काम कर रहा है, मतलब बहुत कम शक्ति के साथ। तो ये हो जाएगा reed relay, impulse relay, thermal relay, electromagnetic relay. तो निन्यानवे का दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा, हम रीड रिले का प्रयोग करेंगे। कौन से? रीड रिले का। तो ए ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है भूरे रंग के कोड के साथ कार्टेज फ्यूज़ की करंट रेटिंग क्या है? एक एम्पियर, दो एम्पियर, चार एम्पियर, पाँच एम्पियर। तो सौ का जो हमारा राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, अगर आप लोगों ने चार एम्पियर लगा दिया है, कौन सा चार, यही हमारा क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों आज मैंने आपको सौ क्वेश्चन करवा दिए हैं, तो वीडियो ज़्यादा लेंदी नहीं हो जाए इसके लिए मैं वीडियो को यहीं पे पुश करूँगा और आप लोग क्या करें और वीडियो को एंड कर रहा हूँ यहीं पे, ठीक है। अगर आप वीडियो थोड़ा और टाइमिंग चाहते हैं एक घंटे या डेढ़ घंटे की, तो अब जो क्वेश्चन बचे हैं सौ क्वेश्चन मैंने करवा दिए, अब बचे एक सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन लगभग और बचे हैं, वो मैं एक ही वीडियो में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। आप टेंशन ना लें, अच्छे से रिवीजन करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। मैं इसके कम से कम आपको पाँच सौ क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। पाँच सौ क्वेश्चन में आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे, ये मैं आप लोगों से प्रॉमिस करता हूँ। आपको कोई भी किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो मैं बार-बार यही करूँगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, आपके जितने भी स्टडी ग्रुप हों उनमें इस वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। आप लोगों का सपोर्ट ही हमें आगे तक लेके जाएगा। तो वीडियो को हम यही करेंगे दी एंड। तो इसी के साथ हम मैं आप लोगों से जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ।